नमस्कार, Darsh News देख रहे हैं आप, मैं प्रीति दयाल आपके साथ। बाहुबली नेता व पूर्व सांसद anand mohan एक बार फिर से अपने बयान के कारण चर्चे में आ गए हैं। इस बार तो उन्होंने कोई और नहीं बल्कि लोजपा रामविलास के सुप्रीमो व केंद्रीय मंत्री chirag paswan को निशाने पर लिया है। पत्रकारों से बातचीत के दौरान उन्होंने chirag paswan के लिए सवालों की झड़ी लगा दी और जमकर सुना भी दिया। बता दें कि बिहार के समस्तीपुर जिले में anand mohan ने पत्रकारों से बातचीत के दौरान chirag paswan पर निशाना साधा। इस दौरान उन्होंने विधानसभा उपचुनाव के नतीजों पर खुलकर बातचीत की और chirag paswan के राजनीतिक रुख पर सवाल भी उठाए। इस दौरान उन्होंने 2025 के चुनाव में एनडीए की जीत का दावा भी किया। बता दें कि anand mohan Bihar people's party के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष रह चुके हैं और जेडीयू सांसद लवली आनंद के पति हैं। anand mohan ने अपने समर्थकों के साथ बैठक के बाद मीडिया कर्मियों से बातचीत की। उन्होंने chirag paswan पर हमला बोलते हुए कहा कि चिराग खुद को पासवान समाज का नेता बताते हैं, लेकिन इमामगंज सीट पर जनसुराज पार्टी के पासवान उम्मीदवार को सैंतीस हजार वोट कैसे मिले? anand mohan ने सवाल किया कि जब chirag paswan एनडीए में थे तब वे इमामगंज क्यों नहीं गए? उन्होंने मांग किया कि chirag paswan को इसका जवाब देना चाहिए। बिहार उपचुनाव नतीजों से उत्साहित anand mohan ने कहा कि यह सिर्फ एक झलक है, पूरी फिल्म 2025 में आएगी। वहीं बातचीत के दौरान उन्होंने भविष्यवाणी भी की कि 2025 में महागठबंधन का सफाया हो जाएगा और बिहार में एनडीए की सरकार बनेगी। उन्होंने इसे सेमीफाइनल की जीत बताया और कहा कि अब फाइनल भी जीतेंगे। बता दें कि बिहार में हुए उपचुनाव में एनडीए ने सभी सीटों पर जीत दर्ज की। इधर anand mohan के chirag paswan पर दिए गए बयान से राजनीतिक गलियारों में हलचल तेज हो गई है। पिछले कुछ महीनों की गतिविधियों की बात करें तो बिहार के हाजीपुर में दलित आईपीएस ऑफिसर की हत्या के आरोपी पूर्व सांसद anand mohan की रिहाई को लेकर chirag paswan ने आपत्ति जताई थी। इसे लेकर उन्होंने नीतीश सरकार पर जमकर हमला बोला था। उन्होंने कहा था कि बिहार सरकार ने राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं के लिए नियम में बदलाव किए हैं और हत्या के आरोपी को रिहा किया है। दलित परिवार के साथ अन्याय हुआ है। बाहुबली anand mohan की रिहाई को chirag paswan ने सरासर गलत बताया था।
हालांकि यह तब की बात है जब बिहार में महागठबंधन की सरकार है। खैर, अब सरकार बदल चुकी है और chirag paswan और anand mohan दोनों एक ही यानी कि एनडीए गठबंधन के घटक दलों के नेता हैं। खैर, अब जिस तरह से anand mohan ने यह बयान दिया है तो ऐसे में अब देखना होगा कि chirag paswan या उनकी पार्टी की ओर से इस पर क्या प्रतिक्रिया आती है। साथ ही आने वाले समय में बिहार की राजनीति किस ओर रुख करती है यह भी देखना दिलचस्प होगा। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।